जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। INS Kadmatt in Philippines to counter China.
तो क्या बात है, चाइना मतलब फिलीपींस मान चुका है क्या भारत की बात? अब वो न अदरवाइज बोल रहा था फिलीपींस के चाइना को वो मतलब काउंटर करने के लिए भारत का सपोर्ट पहला होना चाहिए, भारत पहले आगे बढ़ना चाहिए, ये बातें हो रही थी। लेकिन अब ये वीडियो देखे तभी पता चलेगा। तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए और ऐसी ही न्यूज आपके लिए हम पहुंचाते हर बार, इस बार भी पहुंचा रहे, तो उसके लिए एक रिक्वेस्ट आपको हम जरूर करना चाहेंगे। चैनल पे पहली बार आए और सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर दीजिए, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब चैनल को जरूर से कर दीजिएगा।
जरूर से कर दीजिएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी नॉलेज शो में। तो दोस्तों, जैसा कि आपको याद ही होगा, अब से दो दिन पहले मैंने आपको खबर दी थी कि कैसे चीनी नौसेना ने फिलीपींस के अंदर घुसकर उनके जो कई सारी शिप थी उन पर हमला किया। फिलीपींस की जो नौसेना की पेट्रोलिंग बोट थी उनमें टक्कर मारी। इसके अलावा वाटर कैनन से फिलीपींस के नौसैनिकों पर हमला भी इन्होंने किया। लेकिन चीन यहीं पर नहीं रुका। दरअसल परसों अपनी नौसेना से हमला करने के बाद अब से कुछ ही घंटे पहले फिलीपींस के अंदर इनकी वायुसेना घुस गई। जी हां, नौसेना के बाद अब वायुसेना ने फिलीपींस की जो एयर स्पेस है, जो इनकी वायु सीमा है, उसमें घुसपैठ करी और काफी अंदर तक ये चले आए। यहां तक कि फिलीपींस की वायुसेना ने जब इन्हें वार्निंग दी कि आप हमारी वायु सीमा में ना घुसे, तो ये नहीं माने और काफी देर तक वहीं मंडराते रहे। और जो लोग मेरी चीन की खबरों को रेगुलरली फॉलो करते हैं उन्हें पता ही होगा कि ये चीन का एक तरीका है छोटे देशों को डराने का, उन्हें दबाने का, क्योंकि चीन को पता है छोटे देश डर जाएंगे और जो दक्षिणी चीन सागर में उनके स्ट्रेटेजिक आइलैंड है, जहां पर चीन सैन्य बेस बनाकर अरबों नहीं कई ट्रिलियन डॉलर की जो खनिज संपदा वहां मौजूद है उस पर भी वो कब्जा कर लेगा। और इसीलिए अब फिलीपींस चीन का नंबर वन टारगेट बन चुका है ताइवान के बाद। लेकिन चीन को रोकने के लिए और उसकी धमकियों को खत्म करने के लिए जहां अमेरिका और ब्रिटेन ने अपने युद्धपोत फिलीपींस की तरफ रवाना किए हैं, इसी बीच भारत ने भी एक बड़ा ऐलान कर दिया है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, डिफेंस मिनिस्ट्री ने खुद ये ऐलान किया है कि भारतीय नौसेना की INS Kadmatt, जो कि हमारा एक बड़ा युद्धपोत है, उसे हमने फिलीपींस भेज दिया है। जी हां, और ये भारत का एक बहुत बड़ा मैसेज है चाइना को कि फिलीपींस अकेला नहीं है। अगर तुम उसकी जमीन छीनने की कोशिश करोगे तो भारतीय नौसेना उनकी मदद के लिए आएगी। और बताया जा रहा है कि भारत का जो ये युद्धपोत है INS Kadmatt, ये काफी दिनों तक फिलीपींस में रहने वाला है। फिलीपींस की नौसेना के साथ हम युद्धाभ्यास भी करेंगे ताकि चीनी नौसेना को एक सबक मिले। और इसके अलावा कई सारी जो डिफेंस कोऑपरेशन है वो भी अंजाम दी जाएगी। वहीं जो तमाम डिफेंस एक्सपर्ट हैं वो ये बता रहे हैं कि भारत ने जानबूझकर अपना युद्धपोत फिलीपींस ऐसे टाइम पर भेजा है जब चीन फिलीपींस के खिलाफ अग्रेशन दिखा रहा है, उसकी जमीन हड़पना चाहता है। और इसीलिए भारत का ये युद्धपोत भेजने का जो फैसला है, जो ये मूव है, ये चीन को एक कड़ा संदेश है कि अगर आप किसी भी देश के खिलाफ अग्रेशन दिखाओगे तो भारत आपको हर एक फ्रंट पर खड़ा मिलेगा, आपको चैलेंज देगा। वहीं फिलीपींस के लोग इस फैसले से बहुत खुश हैं। तमाम डिफेंस एक्सपर्ट, तमाम जो न्यूज़ चैनल हैं भारत के इस वक्त गुण गा रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि भले INS Kadmatt जो भारत ने युद्धपोत भेजा है ये फिलीपींस के लिए चीन पर हमला ना करे, लेकिन कम से कम चीन के मन में इसने खौफ बिठा दिया है, क्योंकि पहले फिलीपींस की मदद के लिए अमेरिका आया, फिर ब्रिटेन आया और अब भारत, यानी कि दुनिया के तीन सबसे शक्तिशाली देश फिलीपींस के लिए आए हैं। इसीलिए कम से कम फिलीपींस का अब हौसला बढ़ गया है, अब इनमें हिम्मत थोड़ी और आ गई है कि हाँ अब हमारी बैकिंग ठीक ठाक है, अब चीन आएगा तो हम उसे देख लेंगे और हर फ्रंट पर हम उसे मुंह तोड़ जवाब देंगे। इसीलिए आप देखिए पिछले कुछ घंटों से चीनी नौसेना के कई युद्धपोत वापस लौट गए हैं फिलीपींस से, और जो लड़ाकू विमानों की एक्टिविटी थी वो भी थम गई है। इससे आप अंदाजा लगाइए कि भारत ने जो ये फैसला लिया है इसकी क्या ग्रेविटी है, इसका क्या वजन है, इसने चीन को सोचने पर मजबूर किया है। इसके अलावा भारत को एक फैसला जरूर लेना चाहिए, इससे फिलीपींस की बहुत मदद होगी। फैसला ये कि अब से कुछ ही महीने पहले फिलीपींस ने भारत से ब्रह्मोस मिसाइल खरीदी हैं और उनकी डिलीवरी अब से कुछ महीनों के बाद होनी है, यानी कि डिलीवरी में अभी काफी वक्त है। ऐसे में अगर भारत चाहे तो जो ब्रह्मोस मिसाइलों की डिलीवरी है वो थोड़ा जल्दी करवा दे, जिससे कि होगा ये कि जो फिलीपींस का एयर स्पेस है वो और मजबूत होगा, और ये एंटी शिप मिसाइल भी है, यानी कि इससे चीनी नौसेना को भी डायरेक्ट खतरा है। इनके युद्धपोत भी ब्रह्मोस मिसाइलों की रेंज में आ जाएंगे और फिलीपींस को और हिम्मत मिलेगी, इन्हें और ताकत मिलेगी। हालांकि इस मुद्दे पर आपका क्या ओपिनियन है comment करके बताइएगा। हालांकि इस मामले पर जो भी अपडेट आएगा मैं आपको सूचित करता रहूंगा।
सो थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। तो चाइना भाई समझ जाओ,
हाँ, ये चाइना वाले सुधरने वाले नहीं।
सुधरने वाला नहीं है ये लोग।
हम्म।
उसको लगता है ना वहां पे जहां पे वहीं पे उंगली करते हैं जो कंट्री थोड़ा ताकत में कम हो।
हाँ। हाँ, और छोटा हो।
हाँ, और फिलीपींस जो है वो इतना विकसित देश तो अभी मतलब अब उसकी जो जितनी जीडीपी है ना वो वैसे भी इतनी स्ट्रोंग नहीं है फिलीपींस की, तो वो जानता है फिलीपींस की ताकत, तो ये तो मतलब करेगा जानबूझ से।
हम्म।
और दूसरी बात, ये जो पूरा दरिया इलाका है वहां पे जितने भी जो टापू है वहां कहीं ना कहीं चाइना जो है वो हड़पना चाहता है और वहां पे उसका मिलिट्री बेस बनाना चाहता है ताकि वो भारत को कवर कर सके चारों ओर से।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। और बहुत सारे तो उनने हड़प भी लिए।
बिल्कुल, तो ये होने वाला नहीं है भाई चाइना।
हम्म, हाँ, अभी तो फिलीपींस फिलीपींस में मतलब थोड़ा वो किया तो इन, इंडिया मतलब यूके नहीं यूके नहीं यूएसए और ब्रिटेन सबकी सेनाएं आ गई।
हम्म। वैसे भी ताइवान के साथ जिस जिस कंट्री के रिलेशन अच्छे होंगे उस कंट्री वो कंट्री के साथ चीन के रिलेशन खराब होंगे।
<laughs> हम्म।
तो ये होने वाला था, ये आशाएं थी, क्योंकि चाइना का जो हाथ है मतलब हर बार कहीं ना कहीं ऐसे ऐसे बोलते हैं ना हाथ मारने की बात, वो वाली बात हर बार चाइना करता है।
हाँ।
और खास करके इसके पहले आया था श्रीलंका की बात आई थी, जहां पे हमारे मिस्टर अदानी साहब ने एक पोर्ट खरीदा है जिसमें पार्टनरशिप है यूएस के साथ। और <clears throat> उसके अलावा जो टापू और एक था कौन सा था, अभी दो दिन पहले उसकी न्यूज थी, तो वो भी है म्यांमार।
हम्म।
हाँ म्यांमार, म्यांमार में भी चीन उसकी मनमानी करना चाहता है।
हाँ। हाँ।
तो उसका जो टारगेट है ना वो समझ में आ चुका है, क्योंकि उसको सबको पता है कि ये टारगेट भारत को करना चाहता है, इन देशों को डरा के। यदि ये देश डर गए जैसे Sri Lanka, Philippines, Australia and Myanmar, ये लोग उसके इतने इतना जो इलाका है ये चाइना के कंट्रोल में आ गया तो वो आराम से ताइवान को हरा देगा।
मालदीव हम्म। हाँ।
तो आराम से ताइवान को वो हरा सकता है, क्योंकि इतने उसके कब्जे में आ गया तो यूएसए एंड जो इंडिया है वो वहां से एंट्री नहीं कर पाएंगे। ये मतलब ये इसका सारा उसका प्लानिंग है, बट ये प्लानिंग में कभी सक्सेस नहीं होने वाला, क्योंकि यूएस जो है उसके विरोध में ऑलरेडी है और यूएस मदद चाहता है भारत की चाइना के खिलाफ लड़ने के लिए, युद्ध करने के लिए नहीं, एज अ मतलब उसको पछाड़ने के लिए।
हम्म।
दोस्तों इस वीडियो के बारे में हम आपकी राय जानना जरूर चाहेंगे कि इस वीडियो के बारे में मतलब ये जो फिलीपींस वाला जो सिनारियो है जो मैंने आपको बताया, क्या वो आप पहले से जानते थे या नहीं? यदि जानते हो तो आप क्या-क्या जानते हो, तो थोड़ा बहुत आप जो भी लिखना चाहो comment में आप जरूर लिख दीजिएगा। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो आपके दोस्तों के साथ लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा।
कर दिया।
तो फिलहाल हम दोस्तों आपसे विदाई चाहते हैं और मिलते हैं और एक अनदर वीडियो में नए टॉपिक्स के साथ आपके साथ जरूर दोबारा मिलते हैं। टिल then जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।